नमस्कार दोस्तों, डेट है आज की 23 अगस्त 2022 और स्वागत है आपका एडिटोरियल डिस्कशन में। तीन इश्यूज आज हम डिटेल से डिस्कस करेंगे, एक हिंदू का, दो अलग अलग न्यूज़पेपर से। सबसे पहले आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे हिंदू का प्री स्कूल एजुकेशन से संबंधित। दूसरा आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे इंडियन एक्सप्रेस का, सी राजा मोहन का, जो हर ट्यूसडे को आता है, आईआर से संबंधित। अच्छा लिखते हैं सी राजा मोहन आईआर से संबंधित आर्टिकल्स। और तीसरा आर्टिकल Solar Energy का हम डिस्कस करेंगे। डिस्कशन हम स्टार्ट करें उससे पहले ना एक एथिक्स का एग्जाम्पल आप देख लीजिए, इमोशनल इंटेलिजेंस का। कल देखो बिहार में बहुत सारे एस्पायरेंट्स जो टीचर बनना चाहते हैं उनके द्वारा ना पटना में प्रोटेस्ट किया जा रहा था, तो पुलिस ने उनको डिस्पर्स कर दिया, लेकिन एक जो प्रोटेस्टर है ना वो जाने को तैयार नहीं हुआ। उसके बाद क्या हु-, उसके बाद क्या हुआ वो आप देखिए, दस मिनट दस सेकंड की क्लिप है। बहुत बुरी तरह से मारा जा रहा है जाहिर तौर पर, लेकिन देखो पहली तो बात आपको पता है, ये नॉर्मल चीज़ें तो हर नागरिक को पता होता है कि अगर आप पुलिस लाठीचार्ज भी करती है तो प्रायोरिटी होनी चाहिए कि पैरों पे डंडे मारे जाएं, किसी और अंग पे नहीं। दूसरी चीज़, ये जो डंडे मार रहे हैं ना, ये एडीएम है। एडीएम का कोई काम ही नहीं है डंडे चलाने में, ये पुलिस का काम है। तो बात यहाँ पे ये है, एक सिविल सर्वेंट को ना हमेशा काम एंड कंपोज्ड रहना चाहिए। सिचुएशन देखो हो सकता है बहुत ही ज़्यादा फ्रस्ट्रेटिंग हो, हो सकता है कि यहाँ पे जाम लगा हो बहुत ज़्यादा, हो सकता है कि लोग आसपास के बहुत ज़्यादा दुखी हों। अब जाम लगता है तो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ भी प्रभावित होती हैं, लेकिन देखो फिर भी ऐसा काम सिविल सर्वेंट को नहीं करना चाहिए। इमोशंस बहुत ज़्यादा हाई हो, गुस्सा आया और कानून के विरुद्ध जाके काम कर दिया, इससे ना सिचुएशन और भी ज़्यादा बिगड़ सकती है। मान लीजिए इन्होंने डंडा चलाया, प्रोटेस्टर्स और ज़्यादा उग्र हो जाते, तो इनकी गलती की वजह से पूरा मतलब पटना में बहुत हो सकता है कि कैओस क्रिएट हो जाता, तो लेने के देने पड़ जाते। तो वही बात है, इमोशनल इंटेलिजेंस में हम ये लिख सकते हैं, जब भी ऐसी सिचुएशन हो ना क्राइसिस वाली, तो इमोशंस कंट्रोल में होने चाहिए सिविल सर्वेंट के। ऐसा नहीं कि बहुत हाई इमोशंस हो गए, बहुत ज़्यादा गुस्सा आ गया और कुछ भी कर दिया, क्योंकि आप लीडर हो, आप जो कुछ कर रहे हो ना, आपको सारी जो मशीनरी है वो फॉलो कर रही है, समझ गए। चलिए अब डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। First important article pre school education से संबंधित है। आप जीएस पेपर सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो Angan Wadi सेंटर्स के बारे में आप अक्सर सुनते रहते हो, जाहिर तौर पर आपको पता है इनका काम क्या है, लेकिन मान लीजिए मेंस में डायरेक्टली क्वेश्चन आ जाता है तो कुछ तो आपको लिखना पड़ेगा Introduction में, या फिर इंटरव्यू पैनल के द्वारा क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि एक मिनट में Angan Wadi सेंटर्स के बारे में बताइए। तो देखो बिल्कुल स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन, ये एक प्रकार से हमारे देश में चाइल्ड केयर सेंटर्स हैं। इनको 1975 में इस्टेब्लिश किया गया था इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विसेज के अंतर्गत। मेन मकसद था चाइल्ड हंगर और मालन्यूट्रिशन को टैकल करना। इसके लिए बच्चों को न्यूट्रिशनल फूड मिलता है आंगनबाड़ी सेंटर्स में। बट देखो इसके अलावा भी बहुत सारी एक्टिविटीज होती हैं इन आंगनबाड़ी सेंटर्स में, जैसे कि देखो महिलाओं को कॉन्ट्रासेप्टिव संबंधित जानकारी मिलती है, न्यूट्रिशन संबंधित जानकारी और प्री स्कूल एक्टिविटीज बच्चों के लिए यहाँ पे होती है आंगनबाड़ीज में, ताकि बच्चे अपने आप को तैयार कर सकें स्कूल जाने से पहले। स्कूल जाने की उनकी आदत पड़ जाती है और स्कूल जाने से पहले जो चीज़ें उन्हें सीखनी होती हैं वो सिखाई जाती हैं इन आंगनबाड़ी सेंटर्स में। काफ़ी फायदा भी हुआ है इनका आंगनबाड़ी सेंटर्स का, क्योंकि बच्चे जब आंगनबाड़ी सेंटर में जाते हैं तो बाद में उसके बाद वो स्कूल में एंटर करते हैं तो उनके लिए स्कूलिंग आसान हो जाती है। स्कूल्स में इनरोलमेंट रेशियो भी बढ़ा है बच्चों का। लेकिन देखो एक चीज आप नोटिस करोगे कि इन आंगनबाड़ी सेंटर्स में ना अटेंडेंस काफी कम रहती है। क्वेश्चन उठता है ऐसा क्यों? जब देखो ये आंगनबाड़ी सेंटर्स इतनी सारी सर्विसेज को प्रोवाइड करते हैं तो फिर अटेंडेंस कम क्यों है? देखो जो वे पेरेंट्स जिनकी इनकम कम है, गरीब पेरेंट्स, वो खाना तो ले लेते हैं यहां से, मतलब मदर आ गई खाना लेने या फिर बच्चों को भेज दिया खाना लेने, बट बिठाते नहीं है अपने बच्चों को। उनको लगता है कई बार कि ये जो सेंटर्स है ना ज्यादा कुछ सिखाते नहीं है। अब वैसे तो जो एक्टिविटीज इन आंगनबाड़ी सेंटर्स में कंडक्ट करवाई जाती है ना, जैसे प्लेज इत्यादि, बहुत यूजफुल होती हैं और वो स्किल्स रिकमेंड की गई हैं उस उम्र में एक्सपर्ट्स के द्वारा कि इस एज के बच्चों को यही यही चीजें सिखानी है ताकि आगे दिक्कत ना आए। राइटर कहते हैं देखो दिक्कत वहां है, पेरेंट्स आखिरकार चाहते क्या हैं और आंगनबाड़ी सेंटर्स में होता क्या है, दोनों के बीच में गैप है। देखो पेरेंट्स क्या चाहते हैं आपको भी पता है, हमारे बच्चे आगे निकले। कल भी हमने आर्टिकल डिस्कस किया था, आज का जो वर्ल्ड है काफी कॉम्पिटिटिव है, पेरेंट्स अपने बच्चों को लेकर काफी संजीदा होते हैं, हमारे बच्चे पिछड़ ना जाएं। और खास करके गरीब परिवारों के जो पेरेंट्स हैं ना, उनको ये लगता है और लगना भी चाहिए कि हम तो गरीब रह गए लेकिन हमारे बच्चे पढ़ लिख के आगे निकल जाएं। लेकिन आंगनबाड़ी सेंटर्स में ना बहुत बार ऐसे प्लेस जब होते हैं ना, फन रिलेटेड एक्टिविटीज होती हैं, तो पेरेंट्स को ये लगता है कि यहां पे तो सिर्फ खेल होता है, सीखने को नहीं मिलता। क्योंकि देखो बहुत बार ऐसा होता है कि पेरेंट्स खुद इलिटरेट हैं, उन्हें नहीं ऐसा पता नहीं लगता कि फन की सहायता से ही यानी खेल की सहायता से ही बच्चे धीरे धीरे सीख रहे हैं, उन्हें यह एहसास नहीं होता।
ये बात देखो राइटर इसलिए बोलते हैं, जैसे मैंने पहले आपको बताया आंगनवाड़ी सेंटर्स में जो चीज़ें होती हैं ना, जैसे प्ले रिलेटेड एक्टिविटीज सिखाने के लिए खेल खेल में सिखाया जाता है, तो वो ना एक्सपर्ट्स के द्वारा रिकमेंड की गई हैं बहुत सोच समझ के कि इस एज ग्रुप के बच्चों को यही एक्टिविटीज करनी चाहिए। अब खेल रिलेटेड एक्टिविटीज होती हैं तो बच्चों की मोटर स्किल्स इन्वॉल्व होती हैं। मोटर स्किल्स मतलब बच्चे इधर से उधर भागते हैं, रेंगते हैं, चलते हैं, दौड़ते हैं, तो उनका जो शरीर है ना वो खुल जाता है। कई कुछ चीज़ें वो खुद से करने लगते हैं। मतलब बहुत से बच्चे ऐसे होते हैं जिनको घरों में खिलौने नहीं मिलते, तो आंगनवाड़ीज में खिलौने अवेलेबल होते हैं, वो एक खिलौने को दूसरे से जोड़ते हैं, यानी एग्जीक्यूटिव फंक्शन परफॉर्म करते हैं, अर्ली लैंग्वेज सीखते हैं, नंबर्स से खेलते हैं, आपस में दोस्त बनते हैं, सोशल स्किल्स डेवलप होती हैं। तो ये सब चीज़ें बच्चे सीखते हैं। लेकिन पेरेंट्स को ये लगता है कि नहीं, हमारे बच्चे छोटी एज से ही इंग्लिश सीखने चाहिए, छोटी एज से ही मैथ स्किल्स उनको आनी चाहिए, जैसे टेबल्स वगैरह हो गई, सब्सट्रैक्शन, एडिशन, नंबर्स, काउंटिंग, ये सब उनको आना चाहिए छोटी एज से ही, तब जाके वो आगे निकलेंगे। अब ये सब आंगनवाड़ी में नहीं सिखाया जाता, कायदे से सिखाया भी नहीं जाना चाहिए इस एज के बच्चों को, क्योंकि शुरू से ही अगर ये रट्टा मरवाने वाली चीजें सिखाई जाएंगी, काउंटिंग याद करो, टेबल याद करो, तो बच्चों में ना शुरुआत से ही, बचपन से जॉय निकल जाएगा, खुशी निकल जाएगी, और जो शरीर जिस प्रकार से डेवलप होना चाहिए, फन उस उम्र में होना चाहिए, वो सब नहीं रहेगा। शुरू से ही बच्चे पे बर्डन आना स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन पेरेंट्स को ये लगता है हमारा बच्चा आगे निकल जाएगा अगर शुरुआत शुरुआती एज से ही ये सब रट्टा मार के सीख लेगा। अब देखो ये दिक्कत तो सीरियस है, तो क्या किया जाए, क्वेश्चन ये उठता है। देखो ना तो जो पेरेंट्स चाहते हैं डायरेक्टली वो परफॉर्म किया जा सकता है, क्योंकि एक्सपर्ट्स तो कुछ अलग चाहते हैं, एक्सपर्ट्स रिसर्च बेस्ड रिसर्च के आधार पर रिकमेंडेशंस देते हैं, और ना ही पेरेंट्स की जो भावनाएं हैं उनको पूरी तरह से इग्नोर किया जा सकता है। तो ना एक मिडल पाथ अपनाया जा सकता है, बुद्धा का मिडल पाथ, एरिस्टोटल का मिडल पाथ, कि फन रिलेटेड एक्टिविटीज तो हों लेकिन थोड़ा उसमें इंग्लिश और मैथ का तड़का भी लगा दिया जाए। मतलब कि कुछ चीजें रिकॉग्नाइज करने की आवश्यकता है कि पेरेंट्स चाहते हैं बच्चा इंग्लिश सीखे, लेकिन इंग्लिश रट्टा मार के नहीं सिखवानी चाहिए। जो अभी प्ले रिलेटेड एक्टिविटीज होती है ना, उन्हीं में आप इंग्लिश को इंक्लूड कर लो। आप ये रिकॉग्नाइज करो कि इंग्लिश सीखने का सबसे बेस्ट जो सॉल्यूशन है ना, वो है थ्रू मदर टंग लैंग्वेज। यानी आप घर में कौन सी भाषा बोलते हो उसी को कन्वर्ट करके कोई भी दूसरी लैंग्वेज सीखी जा सकती है। इसके अलावा देखो, बच्चे को जैसे पेंसिल दे दो, स्लेट हो पेंसिल हो, और बोलो बच्चे को कि लिखते रहो कुछ भी, तो बच्चा धीरे धीरे तो कुछ भी लिखेगा, लेकिन बाद में उसे राइटिंग भी सिखाई जा सकती है। इससे क्या होगा, मोटर स्किल्स भी डेवलप होंगी। मोटर स्किल्स जैसे पहले मैंने आपको बताया, बॉडी मूव करती है, जैसे बच्चा भागता है, रेंगता है, चलता है, ये सब मोटर स्किल्स हैं। तो बच्चा लिखेगा, इधर उधर कुछ भी लिखेगा, बाद में धीरे धीरे लिखना सीखेगा, तो उसकी मोटर स्किल्स भी डेवलप हो गई। और फन एक्टिविटीज से मैथ कैसे सिखाया जा सकता है, जैसे एस्टिमेशन, कंपैरिजन, दो चीज़ों को आपस में कंपेयर करना। जैसे कोई चीज़ का ढेर लगा दिया आपने, यहाँ पे इतनी पेंसिल, यहाँ पे ज़्यादा पेंसिल, कहाँ पे ज़्यादा पेंसिल, ये वाले बच्चे बोलेंगे यहाँ पे। तो ऐसे ऐसे कंपैरिजन से, सोर्टिंग से, सरिएशन से, इनसे ना मैथ का जो फियर है ना वो बच्चों में शुरुआती एज से ही भगाया जा सकता है। और एक्सपर्ट्स बोलते हैं शुरुआती एज से अगर डर निकल गया ना मैथ वगैरह का, तो बाद में ये चीज़ बहुत काम आती है, बाद में बच्चा मैथ आसानी से सीख सकता है। Angan Wadi सेंटर्स रेगुलर शेड्यूल बना सकते हैं, ये एक्टिविटीज़ होंगी और बचे हुए टाइम में बच्चों को वो स्किल्स सिखाई जा सकती हैं जो पेरेंट्स चाहते हैं डायरेक्टली, जैसे इंग्लिश, मैथ, लिटरेसी, वो सब। इसके अलावा पेरेंट्स और टीचर की मीटिंग्स होनी चाहिए रेगुलर, शिक्षा चौपाल्स जिनको नाम दिया जा सकता है, ताकि पेरेंट्स का ना आंगनवाड़ी सेंटर्स में और आंगनवाड़ी सेंटर्स के टीचर्स में ना ट्रस्ट डेवलप हो। रेगुलर मैसेजेस पेरेंट्स को शेयर करने चाहिए आंगनवाड़ी सेंटर्स के द्वारा कि हमने तो आज बच्चे को ये सिखाया है, आप घर में इसकी प्रैक्टिस करवा दीजिएगा, इससे वो चीज़ ना कभी भूलेगा नहीं। तो बात यही है कि देखो पेरेंट्स का जो माइंडसेट है ना वो चेंज नहीं होगा, लेकिन ये सारी एक्टिविटीज थोड़ी थोड़ी आंगनवाड़ी में इंक्लूड की जा सकती है पेरेंट्स का भरोसा आंगनवाड़ी में बनवाने के लिए, ताकि ट्रस्ट डेवलप हो पेरेंट्स का और पेरेंट्स अपने बच्चों को आंगनवाड़ी सेंटर्स में भेजें। और दूसरा तो देखो लॉन्ग टर्म में तो आप ज़्यादा से ज़्यादा अवेयरनेस फैलाओगे, एक तरफ जहां आंगनवाड़ी सेंटर्स की वर्किंग आप इंप्रूव करोगे, दूसरी तरफ एक मास कैंपेन चलाओगे कि क्यों आंगनवाड़ी सेंटर्स में पेरेंट्स को अपना बच्चा भेजना जरूरी है, क्योंकि आंगनवाड़ी सेंटर्स में ना एक प्रकार से नींव बन रही है। हमारे देश में ना आज के समय में तेरह लाख के आसपास आंगनवाड़ी सेंटर्स हैं। ये देखो तेरह पॉइंट तीन लाख दोनों हैं, आंगनबाड़ी और मिनी आंगनवाड़ी सेंटर्स। कई जगह पॉपुलेशन अगर थोड़ी होती है तो वहां पे मिनी आंगनवाड़ी सेंटर्स ओपन कर लिया जाता है। आज के समय में इन आंगनबाड़ी सेंटर्स के द्वारा ना तीस मिलियन यानी तीन करोड़ बच्चों को सर्व किया जा रहा है पूरे देश में। तो ये आंगनबाड़ी सेंटर्स की जीत है, जीत आगे भी कायम रहे। हमारे देश में जो डेमोग्राफिक डिविडेंड है उसको हम ठीक से यूज कर सकें, इसके लिए ये चाहिए कि आंगनवाड़ी सेंटर्स को और ज़्यादा मजबूत बनाया जाए, सरकार कुछ प्रयास करे इन आंगनवाड़ी सेंटर्स में बच्चों की जो एनरोलमेंट है और अटेंडेंस है वो इंप्रूव हो। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया। इसके बाद देखो अगला आर्टिकल इंडियन एक्सप्रेस का सी राजा मोहन का है, न्यू Delhi Balancing Act. क्या कंटेस्ट है? देखो चाइना का एक न्यूज़पेपर है ग्लोबल टाइम्स, इंडिपेंडेंट न्यूज़पेपर नहीं है, एक प्रकार से चाइना की कम्युनिस्ट पार्टी का प्रोपेगेंडा है। यहां पर मैं ना एक चाइना के सेकुलर्स ने, जिनका नाम है लियू, लियू जोंगई, इन्होंने ना एक आर्टिकल लिखा लियू जोंगई चाइना के ग्लोबल टाइम्स न्यूज़पेपर में ये लिखते हैं, अगर यूएसए और चाइना के बीच में लड़ाई होती है ताइवान के इशू पर तो इसका सीधा सीधा फायदा होगा इंडिया को। उस प्रकार से जैसे इंडिया पहाड़ के ऊपर बैठा है और नीचे इंडिया इंडिया पहाड़ के ऊपर बैठा है और सामने दो टाइगर्स आपस में लड़ रहे हैं, कौन कौन? एक तो चाइना और दूसरा यूएसए। ये इंडिया चाहता है। ये किसकी सोच है? ये चाइना के सेकुलर की सोच है जिसने ग्लोबल टाइम्स में न्यूज़पेपर में आर्टिकल लिखा। इवन देखो चाइनीज तो यही आर्गुमेंट रशिया और यूएसए के बीच लड़ाई को लेकर भी एक्सटेंड कर देंगे। यूक्रेन वार चल रहा है, चाइनीज की अगर बात माने तो यूक्रेन वार में भी इंडिया को ही फायदा है। कैसे? रशिया सपोर्ट, रशिया लड़ रहा है यूक्रेन से और यूक्रेन को सपोर्ट किया जा रहा है यूएसए और एलाई कंट्रीज के द्वारा, तो यूएसए और रशिया दोनों कमजोर हो रहे हैं और फायदा इंडिया को हो रहा है। ये चीज बोल सकते हैं चाइनीज। बट देखो इंडिया की ऐसी सोच नहीं है। जो चाइनीज सेकुलर लिख रहे हैं ना, ये चीजें इंडिया के स्ट्रेटेजिक कल्चर का पार्ट नहीं है। पहली तो बात ये कहना कि यूक्रेन वार से इंडिया को फायदा हो रहा है गलत है, क्योंकि एक तरफ देखो यूक्रेन वार के कारण तेल महंगा हो गया इंटरनेशनल मार्केट में, हम तेल इंपोर्ट करते हैं, हमें महंगा तेल मिल रहा है। दूसरा, कोविड नाइनटीन की महामारी के बाद इंडिया प्लान कर रहा था कि अब हमारी इकोनॉमी तेजी से ग्रो करेगी, बहुत तेजी से, अब सब कुछ ठीक है, लेकिन एकदम से वार हो गया तो ग्लोबल इकोनॉमी में भी सिचुएशन ठीक नहीं है, इंडिया भी लिंक्ड है ग्लोबल इकोनॉमी से, तो कहां फायदा हुआ? राइटर कहते हैं इनफैक्ट देखो आजाद भारत तो ना हमेशा चाइना को लेकर ना बहुत ज्यादा आइडियलिस्टिक रहा है। देश आजाद हुआ उस समय नेहरू एशियन सेंचुरी की बातें किया करते थे, जबकि देखो एक्सपर्ट्स बोल रहे थे नेहरू को कि इंडिया और चाइना के बीच में ना स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम है, दोनों एक साथ कभी नहीं आ सकते। लेकिन फिर भी बावजूद इसके आजाद इंडिया के द्वारा कोशिश की गई कि चाइना के साथ रिश्ते सही रखे जाएं। तिब्बत को चाइना का अंग मान लिया इंडिया ने। इवन यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में भी यह बोला गया कि चाइना इस सीट को डिजर्व करता है, परमानेंट सीट को। उस समय ना ज्यादातर एशियन देश चाइना को लेके ना स्केप्टिकल थे, मतलब वो डरते थे कि चाइना आगे अपना रंग दिखाएगा। बांडुंग में कॉन्फ्रेंस हुई थी 1955 में, उस समय भी इंडिया की सोच चाइना को लेकर काफी पॉजिटिव थी। एक प्रकार से ना लंबे समय तक यूं कह सकते हैं कि इंडिया ने चाइना फर्स्ट की स्ट्रेटजी अपनाई। और ऐसा नहीं है इसका खामियाजा इंडिया को नहीं भुगतना पड़ा, भरपूर खामियाजा भुगतना पड़ा। उन्नीस सौ बासठ का युद्ध हम हार गए और गलवान वैली में क्लैश हुआ ना, फाइनली तब जाके थोड़ी बहुत इंडिया की आंखें खुली हैं।
कि चाइना के साथ रिश्ते कभी इंप्रूव नहीं होंगे। अब चाइना की पावर बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है इंडिया से, ये एक रियलिटी है। चाइना का सामना अगर करना है तो दूसरे लाइक माइंडेड कंट्रीज़ के साथ जाना पड़ेगा, तभी तो उसके बाद दूसरे काफ़ी सारे जो इनिशिएटिव्स हैं क्वाड वगैरह, इंडिया अब उन पर काफ़ी फोकस कर रहा है। इंडिया को ये समझ में आ गया है कि चाइना और इंडिया मिल के एशियन सेंचुरी नहीं बना सकते। अब चाइना इंडिया को फोर्स कर रहा है कि आप हमारी जो सुपरमेसी है ना स्वीकार कर लीजिए, और इंडिया इसके लिए तैयार नहीं है, सीधी सी बात है। और देखो अभी बात करें अगर चाइना और यूएसए के बीच में युद्ध होता है ताइवान को लेके, तो देखो चाइना और यूएसए वर्ल्ड की दो सबसे बड़ी मेजर पावर्स हैं, तो पूरे वर्ल्ड की इकोनॉमी तो सिंक कर जाएगी। अब डूबेगी पूरे वर्ल्ड की इकोनॉमी तो इंडिया भी तो डूबेगा ना। इंडिया क्यों चाहेगा चाइना और यूएसए के बीच में युद्ध हो? और ताइवान की जो इंपॉर्टेंस है ना वो यूक्रेन से कहीं ज़्यादा है। एक तो ताइवान बीचों बीच पड़ता है, मतलब अगर पूरे वर्ल्ड को ग्लोब की तरह देखें ना तो ताइवान बीच में पड़ता है। सेमीकंडक्टर्स को देखते हुए ताइवान की इंपॉर्टेंस काफ़ी ज़्यादा है, उससे भी इंडिया को नुकसान होगा। इंडिया कभी नहीं चाहेगा कि ताइवान को लेके यूएसए और चाइना के बीच में युद्ध हो। और जो लियू की सोच है ना, वो सेकुलर जिन्होंने ग्लोबल टाइम्स में न्यूज़पेपर लिखा, आर्टिकल लिखा सॉरी, तो उनकी सोच ये है दोनों कमजोर हो जाएंगे चाइना और यूएसए युद्ध से, और चाइना ज़्यादा एंगेज हो जाएगा अपने ईस्टर्न चाइना सी में, इंडियन ओशियन को छोड़ देगा। जबकि देखो ऐसा है नहीं, चाइना बहुत बड़ी पावर है। ईस्ट चाइना सी में तो चाइना की हमेशा ही टेंशन चलती रहती हैं, लेकिन इंडियन ओशन में वो अपनी जो गतिविधियां हैं, जो अटेंशन है, वो कम नहीं करता है। एक बहुत बड़ी नेवल पावर, मैरीटाइम पावर अब चाइना बन चुका है। आप 1950s का याद रखिए, 1950s में क्या हुआ था। एक तरफ देखो ताइवान को लेके यूएस और चाइना के बीच में कंफ्लिक्ट था। यूएस और चाइना के बीच में ना शुरुआत में कंफ्लिक्ट था चाइनीज रेवोल्यूशन के बाद 1950s में, 60s में। बाद में इनके रिलेशन से इंप्रूव होने स्टार्ट हो गए। शुरुआत में चाइना यूएसएसआर के साथ था, लेकिन उसके बाद चाइना थोड़ा यूएसए के करीब चला गया, लेकिन जब पावरफुल हुआ फिर यूएसए को रिप्लेस करके सुपर पावर बनना चाहता है। तो रिश्ते यूएसए और चाइना के बीच में ना काफ़ी बदले हैं पिछले 75 सालों में। शुरू में खराब थे काफ़ी ज़्यादा, फिर इंप्रूव हुए, अब दोबारा खराब हो गए हैं। तो 1950s में ना ताइवान को लेके चाइना और यूएसए के बीच में रिश्ते खराब थे। यूएसए तो ताइवान को असली चाइना मानता था उस समय, लेकिन बावजूद इसके उन्नीस सौ बासठ में चाइना ने इंडिया के साथ वार लड़ा। तो अभी भी ताइवान को लेकर कंफ्लिक्ट रहेगा तो चाइना इंडिया को तंग नहीं करेगा, इंडिया के साथ युद्ध नहीं लड़ेगा, इसकी कोई गारंटी नहीं है। चाइना इवन ध्यान भटकाने के लिए भी, अपनी पावर दिखाने के लिए भी इंडिया से युद्ध स्टार्ट कर सकता है, यूएसए को चेतावनी देने के लिए। आज के समय में चाइना के पास में पॉलिटिकल विल है, इकोनॉमिक मसल है, यानी बड़ी इकोनॉमिक पावर है, और नेवल कैपेबिलिटी भी काफ़ी बड़ी है, काफ़ी ज़्यादा है चाइना के पास में। टू एशियन स्ट्रेटजी चाइना के द्वारा परस्यू की जा सकती है।
और देखो सी राजा मोहन के अनुसार लियू का ये आर्ग्यूमेंट भी गलत है कि अगर चाइना का यूएसए के साथ कंफ्लिक्ट बढ़ता है तो इंडिया के लिए इस प्रकार से फायदा है कि चाइना इंडिया की तरफ नाइस हो जाएगा। नाइस मतलब अच्छा बिहेव करने लगेगा इंडिया से, क्योंकि चाइना को लगेगा कि इंडिया ज़्यादा यूएसए का साथ ना दे, ऐसी सिचुएशन में हमारी ऑलरेडी टेंशन हैं यूएसए के साथ में। नहीं, चाइना की सोच ऐसी नहीं है। पिछले 75 सालों में चाइना की सोच कभी भी ऐसी नहीं रही है कि इंडिया के साथ अच्छा बिहेव किया जाए, इससे फ़ायदा ये होगा कि इंडिया वेस्टर्न कंट्रीज की तरफ ना जाए। इंडिया की सोच शुरू शुरू में बेशक ऐसी रही हो, लेकिन चाइना की सोच कभी भी ऐसी नहीं रही है। चाइना की सोच ना आज के समय में ऐसी है कि भैया आज के समय में हम पावरफुल हैं हर लिहाज से, आज वक्त हमारा है, अपना टाइम आ गया है, तो इसलिए जो बायलेटरल डिस्प्यूट्स हैं, जो भी विवाद है ना, उनको अपने हक में सुलझाया जाए इस पावर का इस्तेमाल करके। ऐसी सोच है चाइना की। चाइना ये भी मानता है कि वेस्ट जो है वो अब टर्मिनल डिक्लाइन कर रहा है, मतलब हमेशा हमेशा के लिए वेस्ट अभी डिक्लाइन कर रहा है, तो चाइना अपनी मनमानी कर सकता है यूएसए के साथ एंगेजमेंट में। लेकिन राइटर कहते हैं ये सोच देखो सही नहीं है चाइना की। क्यों सही नहीं है वो आगे बताएंगे। और रशिया भी वैसे चाइना की तरह ही सोचता है। रशिया को लगता है कि जैसे चाइना को ये लगता है ना, पहले तो पूरे एशिया में अपनी डोमिनेंस इस्टेब्लिश की जाए और फिर उसकी सहायता से यूएसए के साथ बिहेवियर की टर्म सेट की जाए, मतलब यूएसए को फिर धीरे धीरे करके दबाया जाए कि एशिया में तो हमारा दबदबा आ चुका है। उसी प्रकार से रशिया को भी ये लगता है कि यूक्रेन वार की सहायता से यूरोप में उसकी मर्जी का सिक्योरिटी ऑर्डर आ जाएगा और फिर यूरोप में उसका दबदबा हो जाएगा। लेकिन देखो रशिया और चाइना दोनों के बीच में जिसे वो बोलते हैं कि ऐसा अलायंस है जिसकी अब कोई लिमिट नहीं है, ये दोनों का अलायंस है ना एक चीज भूल जाता है वो कि देखो वेस्ट में ना बहुत रिजिलियंस है। आप पिछले हजारों सालों का इतिहास देखिए, यूएसए का देख लीजिए, 1970s में ये बातें बहुत बोली जाने लगी थी कि यूएसए अब डिक्लाइन कर चुका है, यूएसए का टाइम खत्म हो चुका है, लेकिन यूएसए ने बाउंस बैक किया। तो वेस्ट जो है ना, वेस्ट मतलब वेस्टर्न कंट्रीज, उनमें ना बाउंस बैक करने की क्षमता है। तो अभी ऐसा नहीं सोचना चाहिए चाइना और रशिया को कि ये तो अब डिक्लाइन करने वाला है, पूरे वर्ल्ड में हमारा ही दबदबा होगा। आप देख लीजिए, एग्जाम्पल्स देखिए, जर्मनी जो पहले न्यूट्रल होने की सोच रहा था, अब जर्मनी पूरी तरह से यूएसए की तरफ हो चुका है यूक्रेन वार के कारण। जापान जो पीसफुल अप्रोच को अपनाया हुआ है, जापान ने भी अपने आप को री आर्म करना स्टार्ट कर दिया है। अब देखो जापान के पास इतनी टेक्नोलॉजी है, वो बात अलग है जापान साउथ कोरिया ऐसे देश हैं जिनका ना हथियारों के बनाने, हथियार बनाने की तरफ ना ध्यान नहीं है, लेकिन जापान साउथ कोरिया जैसे देश अगर हथियार इन्होंने बनाने स्टार्ट कर दिए पूरी शिद्दत से, तो फिर सोच के देखिए कैसे कैसे हथियार ये बना सकते हैं, क्योंकि टेक्नोलॉजी इनके पास काफी ज्यादा है।
बट दोनों देश ना अभी यूएसए की सिक्योरिटी अम्ब्रेला में आते हैं, मतलब थोड़े बहुत पैसे देते हैं यूएसए को, बदले में इनकी सिक्योरिटी की जिम्मेदारी यूएसए की है। सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद ये एग्रीमेंट हुआ था, क्योंकि जापान सेकेंड वर्ल्ड वार में बहुत ज़्यादा एग्रेसिव था, तभी तो बम गिरवाए गए थे वहां पे जापान की दो सिटीज हिरोशिमा और नागासाकी पर। उसके बाद में यूएसए ने जापान को बोला था कि अब आप युद्ध युद्ध छोड़िए, हम आपकी सुरक्षा करेंगे, बदले में आप हमें पैसे दीजिएगा, आप अपने देश को रीबिल्ड कीजिए जो सेकेंड वर्ल्ड वार के कारण नुकसान हुआ है। तो वही सिस्टम अभी चल रहा है, लेकिन ना जापान को काफी खतरा है चाइना से, और जापान में बहुत सारी आवाजें ऐसी हैं जो कहती हैं कि यूएसए के ऊपर हमें डिपेंडेंट नहीं होना चाहिए, अपनी सुरक्षा के लिए खुद हथियार बनाने चाहिए, खुद की आर्मी होनी चाहिए। समझ गए? तो ये एग्जाम्पल है, जापान का एग्जाम्पल है, जर्मनी का एग्जाम्पल है, यूएसए का एग्जाम्पल है, कैसे नाटो बिखर रहा था, नाटो एकजुट हो गया चाइना के कारण, रशिया के कारण, मतलब खास करके तो रशिया के कारण यूक्रेन वार हुआ ना। तो अगर रशिया और चाइना एक साथ आए हैं ना, तो पूरा वेस्ट भी एकजुट हो रहा है इनके अगेंस्ट। ये बात भली भांति से समझ लेनी चाहिए किसको, चाइना और रशिया को। इंडिया की क्या रणनीति होनी चाहिए? देखो इंडिया की तो रणनीति ये होनी चाहिए, ये जो बड़ी पावर्स है ना, चाइना, रशिया, यूएसए, इनके बीच में अपनी पोजीशन को बिल्कुल ठीक से प्ले किया जाए। इंडिया को एक चीज ये जरूर ध्यान रखनी चाहिए कि देखो बड़ी पावर्स के बीच में ना रिलेशन कभी भी खराब हो सकते हैं, कभी भी ठीक हो सकते हैं। जैसे चाइना रशिया, चाइना और यूएसए के पहले खराब थे, फिर ठीक हुए, दोबारा खराब हो गए। तो ऐसा ना हो कि इंडिया पूरी तरह से यूएसए के पास चला जाए और बाद में यूएसए चाइना के रिश्ते ठीक हो जाएं। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया सी राजा मोहन का। चलते हैं आगे। अगला आर्टिकल Solar Energy से संबंधित है। आप जीएस पेपर थ्री के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो रिन्यूएबल एनर्जी में ना Solar Energy का कंट्रीब्यूशन आज के समय में काफ़ी ज़्यादा है। सरकार ने टारगेट रखा है 2030 आने से पहले 40% जो हम इलेक्ट्रिसिटी है ना नॉन फॉसिल फ्यूल से जनरेट करेंगे। और इसके लिए इंडिया ने प्रयास भी किए हैं, जैसे 2015 में फ्रांस के साथ मिलकर इंटरनेशनल सोलर अलायंस एस्टैब्लिश किया। 2018 में ये international solar alliance treaty based organisation में तब्दील हो चुका है। इसका हेडक्वार्टर है गुरुग्राम में। पोटेंशियल देखो Solar Energy का एग्रीकल्चर में काफी ज्यादा है, जैसे सोलर पंपिंग सिस्टम है, ऐसे पंप्स जो Solar Energy की सहायता से चले, नीचे से पानी ऊपर निकालें। Solar crop drying, solar energy से चलने वाले ड्रायर जो फसलों को सुखा सकते हैं, जैसे potatoes, grains, carrots. Solar spraying, इस प्रकार से ये जो स्प्रे मशीन है ना उसके पीछे सोलर पैनल लगाया जा सकता है ताकि बैटरी की जरूरत ही ना पड़े इन सोलर स्प्रेयर्स में। सोलर पावर ट्रैक्टर्स, मतलब अगर ये पैनल्स लगाए जाए ना खेतों में तो इनकी सहायता से ट्रैक्टर चल सकते हैं। अब ट्रैक्टर इनकी सहायता से चलेंगे तो देखो ऑयल कम यूज होगा, एमिशन कम होगा, किसानों की इनकम बढ़ेगी। चैलेंजेस हम डिस्कस करें उससे पहले देखो ना, Solar Energy को ना दो प्रकार से यूज किया जा सकता है, एक ऑफ ग्रिड, एक ऑन ग्रिड। ऑन ग्रिड तो मतलब जैसे सोलर पैनल्स खेत में लगे हुए हैं और वो पैनल्स जुड़े हुए हैं ग्रिड से। इसका फायदा ये होता है, मान लीजिए किसान के द्वारा ज़्यादा Solar Energy प्रोड्यूस की जाती है ना, तो वो ग्रिड को बेची जा सकती है। ऑफ ग्रिड मतलब कोई कनेक्शन नहीं है ग्रिड से, जितना किसान प्रोड्यूस करता है उतना यूज कर लेता है। अब ना ऑन ग्रिड का फायदा है, ऑफ ग्रिड का फायदा नहीं है। ऑफ ग्रिड में एक तो Solar Energy का नुकसान हो जाएगा, अगर किसान स्टोर करके रखना चाहता है तो उसके लिए बैटरी की जरूरत पड़ेगी। अब बैटरी में तो एमिशन होगा, खर्चा भी बढ़ेगा, तो ये सही नहीं है। चैलेंजेस की बात करते हैं। सबसे बड़ा challenge land scarcity. Solar panels लगाने के लिए ज़मीन चाहिए ना, ज़मीन की तो कमी है देश में। अब ज़्यादातर जो सोलर पैनल्स बनाने वाले हैं ना, वो एक्सपोर्ट ज़्यादा करना चाहते हैं, वो डोमेस्टिक मार्केट पे फोकस नहीं कर रहे हैं। ग्रिड के साथ इंटीग्रेशन बहुत कम है खेतों में जो किसानों ने सोलर पैनल्स लगाए हैं। सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट पॉलिसी नहीं है, मतलब ये जो पैनल्स हैं खराब हो गए उनको कहाँ डिस्पोज करें। कॉमर्शियल वाइबिलिटी एंड यूटिलिटी, देखो ये जो टेक्निक है ना Solar Energy को प्रोड्यूस करने की, ये ना थोड़ी इंप्रूव होनी चाहिए, क्योंकि पूरे देश में सिचुएशन एक जैसी नहीं है। कहीं पे सन कम है, कहीं पे ज़्यादा है, कहीं पे सीजनल सनशाइन देखने को मिलती है, कहीं पर पूरा साल देखने को मिलती है। तो थोड़ा सा ना सोलर पैनल्स में भी बदलाव आना चाहिए, टेक्नोलॉजी और अच्छी होनी चाहिए। थर्मल पावर प्लांट्स तो देखो दूसरी चीज़ है, बट सोलर पावर में क्या होता है, ये कंज्यूमर डोमिनेटेड पावर जनरेशन है, इसमें लोगों का जो पार्टिसिपेशन है ना बहुत जरूरी है। सरकार ने कौन से इनिशिएटिव्स लिए हैं? International solar alliance, national solar mission, किसान ऊर्जा सुरक्षा एवं उत्थान महाअभियान यानी PM Kusum, one sun one one sorry one sun one world one grid, ये सरकार के कुछ इनिशिएटिव्स हैं। होना क्या चाहिए? इंसेंटिव बेस्ड एक्सपेंशन पॉलिसीज होनी चाहिए, किसानों को थोड़ा इंसेंटिव दिया जाए Solar Energy प्रोड्यूस करने के लिए। Solar energy multi potential candidate for development, अब इसका मतलब देखो ये है ना सिर्फ खेतों में यूज करने के लिए बल्कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को चलाना हो, डोमेस्टिक यूटिलिटी, सबके लिए Solar Energy का इस्तेमाल किया जा सकता है। बेटर फाइनेंसिंग एंड ट्रेनिंग, देखो जो Solar Energy प्रोड्यूस करने वाली कंपनीज है ना, उनको बेटर फाइनेंसिंग मिले ताकि वो अपना इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर सकें, इसकी आवश्यकता है। सोलर इंडस्ट्री को थोड़ा सरकार की तरफ से बूस्ट चाहिए, और ये भी जरूरी है कि गांव लेवल पर स्किल डेवलपमेंट होना चाहिए Solar Energy से संबंधित, इससे रोजगार के भी ज़्यादा अवसर पैदा होंगे। और कंज्यूमर्स में भी अवेयरनेस आनी चाहिए, कंज्यूमर्स को लगेगा कि हाँ Solar Energy के फायदे हैं तब वो लगवाएंगे। सोलर मास्कोट फॉर हर खेत में सौर ऊर्जा can be introduced in rural areas, ताकि लोगों में जागरूकता आए। और ग्रिड कनेक्टिविटी अच्छी करने के लिए सरकार इंफ्रास्ट्रक्चर को बूस्ट दे सकती है। बाकी जो मिशंस हैं, make in India, smart city mission, digital mission, digital India mission, इनसे लिंक किया जा सकता है Solar Energy को।
तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया Solar Energy से संबंधित और आज हमने तीन इश्यूज को डिटेल से डिस्कस किया। फिलहाल इस डिस्कशन में इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.